नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। इस वक्त सबसे बड़ी खबर चलकर आ रही है Uttar Pradesh से, जहां पर सरकार किसकी चल रही है? बुलडोजर बाबा की, Yogi आदित्यनाथ की मैं बात कर रही हूं। देखिए, बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि शैक्षिक सत्र 2023 और 2024 के पाठ्यक्रम में बड़े बदलाव Yogi सरकार ने किए हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, जहां आपको बता दें कि कहा जा रहा है कि मुगलों के इतिहास को अब UP बोर्ड के बच्चों को नहीं पढ़ना है। मुगलों ने क्या किया, कैसी क्रांति लाई और क्रांति लाई भी या नहीं, इन सभी विषयों पर जो पाठ्यक्रम थे उनको हटा दिया गया और यह लागू हुआ है UP बोर्ड के लिए। अब इसी खबर पर बड़े विस्तार से जान लेंगे, हमारे साथ मौजूद है अजय पत्रकार जी। सबसे पहले सर आपका बहुत स्वागत है और सर दर्शकों को यह बताइए कि कौन-कौन से विषयों पर ये बड़े बदलाव Yogi सरकार के द्वारा किए गए हैं और कहा यह जा रहा है कि इस खबर के आने के बाद विपक्ष भेदभाव कर सकता है, विपक्ष हंगामा कर सकता है कि आप पाठ्यक्रम में आपने बदलाव कैसे किए, तो जान लेते हैं सर से ही। हम्म।
सृष्टि जी, ऐसा है कि ये काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था।
जी।
मैं आपको बता रहा हूँ, जब पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी थे चीफ मिनिस्टर, तो उन्होंने उस समय कहा था, और गोविंद बल्लभ पंत एक ऐसे चीफ मिनिस्टर थे जो UP के बहुत बड़े, बहुत अच्छे चीफ मिनिस्टर थे।
हम्म।
उस समय उन्होंने जब कहा था तो उस समय उनको जवाहरलाल नेहरू जी ने क्रिटिसाइज किया था और जवाहरलाल नेहरू जी ने उनको डैमेज करने की कोशिश की, मगर गोविंद वल्लभ पंत का इतना बड़ा वजन था कि पूछे नहीं।
हम्म। जी।
दूसरी आपको बता दें, हिस्ट्री में जो बच्चों को पढ़ाया जा रहा था उसके लिए राजर्षि टंडन जी ने भी विरोध किया था, पुरुषोत्तम दास राजर्षि टंडन। वो चुनाव भी लड़े अध्यक्ष का और नेहरू जी से उनका डिस्प्यूट हुआ। कुछ दे, ये देश का और प्रदेश का दुर्भाग्य रहा कि किसी ने भी इसके लिए नहीं सोचा।
जी।
एक बार की बात है, सीबी गुप्ता जब चीफ मिनिस्टर बने तो सीबी गुप्ता ने भी बात कही थी।
हम्म।
उससे ज़्यादा बड़ी मैं आपको बात बता दे रहा हूँ, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने, उन्होंने खुद कहा था कि बाबर लुटेरा है।
हम्म।
उनके कई जगह पत्थरों में लिखे शिलालेख हैं जिसमें लिखा हुआ डॉक्टर राम मनोहर लोहिया में पार्लियामेंट में बोला था।
जी। हम्म।
तो ऐसे लोगों का इतिहास पढ़ाया गया कि जो थे ही नहीं। जैसे बाबर मंगोल में पैदा हुआ, बाप उसका मंगोल था, माँ कहीं की थी, मरा वो वहाँ, उसका कब्र वहाँ बना है, अफगानिस्तान में मरा वो कहीं और यहाँ बाबरी मस्जिद। तो ऐसे तमाम हिस्ट्री जो है गलत लिखी, जैसे लिखी जानी चाहिए थी तो किसकी लिखी गई।
जी।
आप देखिए इतने नेता जात के लोग, प्रजात के लोग हैं यहाँ पर, यहाँ से पार्लियामेंट तक रोजाना मुद्दों पे बहस हो रही।
हम्म।
मगर आपको ताजुब बता दें, अकबर एक मुस्लिम शासक था, उसका जो सेनापति था वो मान सिंह था और महाराणा का जो सेनापति था वो था सूरी, उसका नाम था हाकिम खान सूरी।
हम्म। हम्म।
तो आप देखिए, एक मुस्लिम एक हिंदू राजा हल्दी घाटी में लड़ाई हुई, और जो ये लड़ाई हुई है ये हुई है 18 जून 1576 में।
जी। जी।
ये भी इतिहास में देनी चाहिए। हल्दी घाटी की लड़ाई में अकबर के पास बहुत ज़्यादा वो थे, अकबर हार गया था, महाराणा प्रताप के साथ कुछ सेना थे, उनका सेनापति जो था वो एक मुस्लिम था और उसका नाम था हाकिम खान सूरी, और आ, आ, उनका महाराणा प्रताप का, और अकबर का वो थे मान सिंह। तो आप देखिए हिंदू मुस्लिम शासक के सेनापति कौन थे। इससे बढ़िया हिंदू मुस्लिम एकता की कोई मिसाल नहीं थी, मगर इन नेता जात के लोगों को नहीं ये आया। वो सब बहस करेंगे। नेहरू जी की कभी निगाह इस पे नहीं गई, इंदिरा गांधी की निगाह इस पे नहीं गई, सिर्फ वोट का सौदा उन्होंने किया। Rahul gandhi की कभी, राजीव गांधी की इसमें नहीं गई, और राहुल की तो यहाँ तक जा ही नहीं रही, वो किसी तरह बस संसद में दोबारा जाने के लिए लगे हुए हैं।
जी।
तो इतिहास में दारा शिकोह का भी आना चाहिए था हिस्ट्री। औरंगजेब की बेटियां थी ज़ेबुन्निसा, वो उन्होंने जो शायरियां लिखी वो आना चाहिए। आ गया दूसरा, रहीम खान खाना को और देना चाहिए था, दारा शिकोह को और देना चाहिए, जो अच्छे शासक थे नहीं दिया गया। एक करीम अली शागला थे जिन्होंने पार्लियामेंट में अभी तक के इतिहास का सबसे, उनका देना चाहिए, उनका नहीं दिया। दिया किनका गया? ऐसे लोगों को जिनसे वोट हासिल हो जाए।
जी।
तो वास्तव में इतिहास के साथ बहुत छेड़छाड़ हुई और Yogi इस बात के बधाई के पात्र हैं कि वो हटाया उन्होंने।
जी। अजय जी, कौन कौन से विषयों पर बदलाव किया गया है?
हाँ देखिए, देखिए आपको बता दें कि जितनी हिस्ट्री लिखी गई, हमारा दुर्भाग्य है, बहुत ही गलत लिखी गई। ऐसे लोग हिस्ट्री में आ गए जिन्होंने हिंदू मुस्लिम को लड़ाया और गलत हिस्ट्री लिखी।
जी।
अब आपको बताना है कि अमेरिकन लॉबी के दबाव में हमारी हिस्ट्री रही और यूरोप की लॉबी और ख़ासतौर से इंग्लैंड के दबाव पे रही हमारी हिस्ट्री।
हम्म।
उन्होंने हमारी हिस्ट्री को बहुत हद तक वो कर दिया। आयरलैंड वाली सोच द्रविड़ वाली ये अंग्रेज़ों ने डाली थी, ये हिस्ट्री से हटना चाहिए, इसकी जो रियलिटी होना चाहिए। मैथमेटिक्स में सुधार होना चाहिए।
जी।
मैथमेटिक्स में हमने डेसिमल दिया था, हमने दिया था कि 24 घंटे का वो होता दिन होता, हम लोगों ने दिया था कि दो सावन होते हैं, 365 दिन का हमारे यहाँ था। किस दिन पूर्णिमा होगी, किस दिन होगी, हमारे यहाँ बहुत पहले पता चल जाता था किस दिन बारिश होगी। हमारे यहाँ ग्रह की कल्पना थी, हम लोग चांद को मामा मानते थे। अब साइंस ने प्रूव किया है पृथ्वी का एक टुकड़ा चांद है जो प्रूफ हो गया। सूर्य के चक्कर काटते हैं, ये हमारे यहाँ सब थी। हमारे यहाँ सोलर सिस्टम पे वायुयान चलता था, उस समय 488 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से धूप की रोशनी से पुष्पक चलता था। पूरे वर्ल्ड में कहीं वायुयान की कल्पना नहीं थी, सब लोग ऐसे हवा में उड़ने की कोशिश करते थे।
उन 1800 के समथिंग समथिंग पहला राइट बंधु ने ग्लाइडर उड़ाया, तब कल्पना आई कि किसी में बैठ के उड़े। इसके पहले हमारे यहाँ विमान की कल्पना थी, हमारे यहाँ सोलर सिस्टम का वो था, हमारे यहाँ मिसाइल्स पहले थी, अग्निबाण थे, सब थे। तो इस नहीं
अजय जी, कहा जा रहा है कि अमेरिकी वर्चस्व के पाठ्यक्रम को भी नहीं पढ़ाया जाएगा, मतलब
हाँ नहीं, ये हो गया है, अमेरिकी वर्चस्व को नहीं पढ़ाया जाएगा, यूरोपियन वर्चस्व को नहीं पढ़ाया जाएगा।
जी। जी।
दूसरी बात, हमारे यहाँ हिस्ट्री बड़ी गलत लिखी, ये दिया गया है कि वास्को डिगामा ने india खोजा, जबकि india के लोग वहाँ जाते थे।
जी।
पूरी हिस्ट्री हमारे यहाँ गलत पढ़ाई जा रही थी। इसके अलावा आपको बता दें, एक कैप्सूल इंदिरा गांधी के समय हिंदुस्तान का इतिहास करके वो नीचे सेव कर दिया गया, उसमें भी हिस्ट्री बहुत गलत लिखी गई। और Yogi पहले, अब इसकी शुरुआत पूरे देश में होनी चाहिए, इतिहास सही ढंग से लिखा जाना चाहिए, सही ढंग से लिखा जाना चाहिए। और दूसरी आपको बता दें कि जो सबसे दुखद बात है वो ये है कि भारत का अर्थशास्त्र दुनिया में मशहूर था, इकोनॉमी दुनिया में मशहूर थी।
जी। जी।
हमारे यहाँ अर्थशास्त्र के बड़े अच्छे नियम थे। एक बार कलाम साहब ने कहा था, जिस समय भारत ने विस्फोट किया था, अटल बिहारी वाजपेयी जब प्राइम मिनिस्टर थे, परमाणु विस्फोट, तब कलाम साहब ने कहा था कि भारत की इकोनॉमी पे कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ की इकोनॉमी गांव घरों में यहाँ की महिला भी मिथौड़ी बनाना जानती है, यहाँ की महिला सूखा पड़ने में दो तीन महीने खिला सकती, कुठले में गेहूँ रखती है। और यहाँ पे कहा जाता खाओ तो कद्दू से, ना खाओ तो कद्दू से। शादियों में कद्दू लोगों के यहाँ लग रही था जो छः छः महीने चलता अगर सब्जी नहीं होती। तो हमारी इकोनॉमी पे अर्थशास्त्र जो था हमारा अच्छा था, दुनिया भर के लोग आते थे, यहाँ से ले गए, पैसा ले गए, रुपया ले गए, जेबरा ले गए, काली मिर्च हम उगाते थे जिसके लिए विश्व युद्ध हुए, जिसके लिए युद्ध हुए।
जी, जी, जी।
तो आप सोचे सब पढ़ाया जाए, डेसिमल का पढ़ाया जाए। हमारे यहाँ जंतर मंतर है, हमारे यहाँ पाइथागोरस की प्रमेय थी, कर्ण पर के वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है एक समकोण त्रिभुज में।
जी।
तो हमारे यहाँ सब कुछ था, ये सब सिलेबस में पढ़ाया जाना चाहिए।
देखिए अजय जी, आपने तो बड़े इतिहास को ही बता दिया, और ये भी मैं आपसे जानना चाहूंगी, मेरा दूसरा सवाल ये है, क्यों कहा जा रहा है कि Yogi आदित्यनाथ ने कल स्कूल चलो अभियान की शुरुआत कराई और आज इस खबर के आने के बाद विपक्ष हमलावर हो सकता है Yogi आदित्यनाथ पे?
देखिए, ऐसा है कि इस विषय में बता दें, मुलायम सिंह जी ने भी एक बार सहमत व्यक्त की थी कि इतिहास में कई जगह काफ़ी हुआ और इसके प्रयास हुए और लोग, इसलिए लोगों को मुद्दा मिलना चाहिए।
जी। हम्म।
है क्या कि भारत का दुर्भाग्य है कि कोई हर एक आदमी के अंदर दो विचारधाराएं चलती हैं और भारत का हर आदमी में एक रहता है, कभी-कभी पॉजिटिव सोचता है, कभी-कभी कुछ और सोचता है।
हम्म। जी।
हर एक के सामने कुछ, उसके बाद कुछ।
ठीक है।
तो यही पोजीशन है कि यहाँ पे विचारधाराएं दो चलती है। अगर यहाँ राम को, भगवान राम को लोग मानते थे, वहाँ भी प्रजा में एक आदमी ने हल्का सा विरोध किया था।
हम्म।
तो ये चीज़ है कि ये भारत की एक वो है, विपक्ष को चूँकि मुद्दा चाहिए, कोई भी अच्छा काम होगा तो उसमें।
जी।
और दूसरी आपको बता दें, पूरे वर्ल्ड में पढ़ाया जाता है, सिकंदर यहाँ से हार के चला गया था, मगर पढ़ाया जाता जो जीता वही सिकंदर, जो जीता है वही सिकंदर। जबकि जो आज के हालात देख रहे हैं, हम राजनीतिक देख रहे हैं, वो हम देख रहे हैं ये है कि जो जीता वही दामोदर दास नरेंद्र, इस समय पोजीशन ये है।
ठीक है, ठीक है।
तो जो जीता वो सिकंदर, ये सब हटना चाहिए। जीता कौन? सिकंदर नहीं जीते। दूसरी हल्दी घाटी में अकबर महान पढ़ाए जा रहे हैं। महान कौन थे, जीता कौन? महाराणा प्रताप। कुछ सेनाओं से जीते। और हल्दी घाटी की लड़ाई एक पूरे वर्ल्ड में पढ़ाई जाती है। वो तीसरी बात एक चीज़ और बता दें, जब महात्मा गांधी वगैरह इंग्लैंड गए तो विक्टोरिया वगैरह ने पूछा तुमको कैसे आज़ादी दे दें, तुम तो सब युद्ध हार जाते हो, तुम्हारे सिर्फ एक ही लड़ाई लड़ी गई हल्दी घाटी।
ठीक है।
उस समय कहा गया था कि भारत में हर जगह थर्मोपल्ली है, इंग्लैंड में सिर्फ एक लड़ाई लड़ी गई थर्मोपल्ली के। भारत में तो युद्ध के इतने युद्ध हुए हैं, ये पढ़ाया जाए कि भारत का हर राज्य में हर जिले में युद्ध हुए और हम लोगों ने शहादत दी। इतिहास में ये जरूर पढ़ाया जाए कि यहाँ के हर शहर में थर्मोपल्ली है, इंग्लैंड में सिर्फ एक थर्मोपल्ली है।
ठीक है अजय जी, देखिए अजय जी ने बड़े विस्तार से बताया कि इतिहास में क्या पढ़ाया जाना चाहिए और विपक्ष हमलावर भी हो सकता है। जाहिर सी बात है, Yogi आदित्यनाथ का फैसला आया है तो विपक्ष की तनातनी तो बढ़ती हुई इसमें दिखाई देगी। पहले आपको बता दें, UP सरकार ने पहले ही फरमान इसके लिए जारी कर दिया गया था UP सरकार ने, लेकिन अब बड़ा बदलाव किया जाएगा और ये वर्ष की शुरुआत से हो जाएगी। इसका मतलब मुगलों का जितना इतिहास रहा है जो अब तक आप हम जैसे लोग पढ़ते आ रहे थे, अब नए बच्चे उसको नहीं पढ़ेंगे। और इसी को मैंने विस्तार से आपको समझाया, अजय जी ने बड़े विस्तार से इसको समझाया। अब आपकी जो भी राय हो इस बाबत आप हमें कमेंट करके बताइए। अजय जी आपका बहुत धन्यवाद, बड़े बारीकियों से आपने दर्शकों को बताया है कि क्या पढ़ाया जाना चाहिए और क्या नहीं।
आपको भी सृष्टि जी बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, और आपकी जो भी राय हो आप कमेंट में बताइए। आपका शुक्रिया।